डियर स्टूडेंट्स, आज हम two digit divide one digit and three digit divide one digit कैसे होता है सीखेंगे। तो देखते हैं, टू डिजिट का एक सम लेते हैं, 48 divide 4। सिंपल सा सम है, 48 divide 4, two digit by one digit, यानी ये two digit by one digit का सम है। अब इसमें देखिए, सबसे पहले रोड सिलेक्शन होती है, divide करने के लिए सबसे पहले रोड सिलेक्शन। तो ये टू डिजिट नंबर है, ये वन डिजिट नंबर है, तो हम इसमें माइनस करेंगे, यानी two digit minus one digit, two digit minus one digit करेंगे तो आंसर आएगा वन। और इस वन में से माइनस वन सेल्फ की ओर से करेंगे, अपनी ओर से करेंगे, तो वन में से माइनस वन करेंगे तो आंसर आएगा जीरो। तो रोड सिलेक्शन हुई जीरो रोड। एक और तरीका है, आप देखिए सिंपल सा है, टू डिजिट नंबर है और यहाँ वन डिजिट नंबर है, तो टू डिजिट यहाँ वन डिजिट है ना, तो divide सिंगल डिजिट है, तो आप डबल डिजिट माइनस कीजिए, two digit minus two digit. यहाँ पे वन डिजिट है तो टू डिजिट एक अपनी ओर से प्लस करके माइनस कीजिए, तो two digit minus two digit हो जाएगा, तो भी आंसर रोड सिलेक्शन जीरो रोड आएगी। ओके, तो ये टू टाइप है, आप जैसे समझ पाए हो। आपको सबसे पहला स्टेप है divide करने का रोड सिलेक्शन। तो two digit minus one digit है या वन डिजिट है, तो आपको टू डिजिट माइनस करना है, तो two digit minus two digit zero road. एक तरीका ये है कि टू बाई वन का सम है, तो two by two minus one equal one और माइनस वन अपनी ओर से करना है, equal zero, one minus one equal zero, तो रोड सिलेक्शन जीरो। तो two digit divide one digit का अगर सम है तो रोड सिलेक्शन जीरो आता है। ओके, अब इसको abacus पे कैसे करते हैं। ये हमारा abacus है और इस पे ये सेंटर पॉइंट वंस रोड है, centre point ones road, tens road, hundred, thousand continue, और राइट साइड में है सेंटर पॉइंट वंस रोड और zero road, minus one road, minus two, minus three, minus four, minus five continue. अब आपको ये देखना है कि हमारा रोड सिलेक्शन जीरो रोड आया है, तो हमें जीरो रोड पे सेट करेंगे फोर्टी एट, फोर्टी एट सेट किया और अब सेट करने के बाद हमें फोर से divide करना है फोर्टी एट को, फोर्टी एट को फोर से divide करना है। तो हम सबसे पहले देखेंगे हमारे पास फोर है, फोर की टेबल में फोर आता है क्या? यस आता है, फोर वन जा फोर, वन टाइम में फोर आता है। बट सिंगल डिजिट को हम divide करेंगे तो आंसर इमीडिएट रोड से नेक्स्ट रोड पे सेट करेंगे, because यानी क्योंकि सिंगल डिजिट के जो नम, जो नंबर होते हैं, बोलचाल में हम नॉर्मली ऐसा बोलते हैं कि वो <coughs> नंबर है, बट नहीं, वो डिजिट है, उसे नंबर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो वन से लेके नाइन तक जितने भी डिजिट है उनको नंबर में कन्वर्ट करने के लिए उस उन डिजिट से पहले जीरो एट करना पड़ेगा हमें। जैसे फॉर एग्जांपल एट, तो जीरो एट नंबर है, जीरो एट डिजिट है, एट सिक्स डिजिट है और इसको नंबर में कन्वर्ट करने के लिए जीरो सिक्स। तो हमें क्या करना है, सिक्स सिक्स है तो ये डिजिट है और ये जीरो सिक्स नंबर है, फोर डिजिट है और जीरो फोर नंबर है। तो हमें नंबर सेट करने होते हैं, डिजिट नहीं। इसलिए हम देखेंगे, इसलिए हम आंसर है ना जब सेट करेंगे तो इमीडिएट रोड जो पास वाली रोड है, सिंगल डिजिट को जब divide करते हैं तो इमीडिएट रोड से नेक्स्ट रोड पे सेट करते हैं। तो यहाँ पे हमारी फोर की फोर को divide कर रहे हैं फोर से, तो वन फोर जा फोर, तो वन टाइम में माइनस जीरो फोर। तो हम इमीडिएट रोड से नेक्स्ट रोड पे सेट करेंगे, वन टाइम में माइनस जीरो फोर हो रहा है। ओके, फिर हमारे पास में है अब एट, यहाँ पे जीरो, तो फोर की टेबल में देखेंगे जीरो एट या एट कितने टाइम में आता है, तो टू टाइम में माइनस जीरो एट हो रहा है। तो हम इमीडिएट रोड से नेक्स्ट रोड पे, यानी पास वाली रोड से नेक्स्ट रोड, सिंगल डिजिट को जब divide करेंगे तो इमीडिएट रोड से नेक्स्ट रोड पे आंसर सेट करेंगे। तो टू टाइम में minus zero eight, speak and set together, हम बोलेंगे और सेट करना एक साथ करेंगे। जैसे टू टाइम में माइनस जीरो एट, आंसर आया ट्वेल्व, तो इसका आंसर हो गया ट्वेल्व। नेक्स्ट सम लेते हैं हम, एक छोटा सा सम लेते हैं, twenty four divide twenty four divide three. तो रोड सिलेक्शन यहाँ सिंगल डिजिट है यहाँ डबल डिजिट है, तो सिंगल डिजिट टू डिजिट में से माइनस, ये वन डिजिट है तो वन डिजिट अपनी ओर से भी माइनस करेंगे ना, तो two minus two equal zero road. और आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, ये टू डिजिट नंबर है, minus one digit equal one, और माइनस वन अपनी ओर से करेंगे इक्वल जीरो रोड। तो रोड सिलेक्शन जीरो आया तो जीरो रोड पे सेट करेंगे, सेंटर पॉइंट वन रोड और ये जीरो रोड है, तो जीरो रोड पे सेट करेंगे ट्वेंटी फोर अब टू को divide करेंगे थ्री से तो थ्री टू टू को जब थ्री से divide करते हैं तो थ्री की टेबल में टू नहीं आता है, क्योंकि ये स्मॉल डिजिट है टू। बिग डिजिट divide होता है, स्मॉल डिजिट divide नहीं होता है। तो हम क्या करेंगे, टू को divide नहीं करके ट्वेंटी फोर को divide करेंगे। तो देखेंगे थ्री की टेबल में ट्वेंटी फोर कितने टाइम में आता है, तो थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, एट टाइम में आ रहा है। डबल डिजिट को जब divide करते हैं तो आंसर इमीडिएट रोड पे ही सेट करते हैं। इसमें है ना डब, मतलब इमीडिएट रोड से नेक्स्ट रोड पे सेट नहीं करना, क्योंकि यहाँ पे जीरो नहीं है। तो जब डबल डिजिट को divide करेंगे तो आंसर इमीडिएट रोड पे ही सेट करेंगे। तो यहाँ पे सेट करेंगे एट टाइम में minus twenty four, speak and set together, eight time में माइनस ट्वेंटी फोर, तो आंसर आ गया एट। अब आप इसको एट भी लिख सकते हैं, और वैसे abacus में जीरो एट इसको माना जाता है, तो जीरो एट आंसर आ गया, या एट आप बोल सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ नॉर्मली लैंग्वेज में बोलचाल में एट बोलते हैं, और वो एट डिजिट है, नंबर नहीं है। नंबर में कन्वर्ट करने के लिए उसके पहले जीरो जीरो एट करना पड़ेगा। अब हम देखते हैं page number seven. Page number seven में हमारे फिफ्थ लेवल की बुक है ये, और इसमें पेज नंबर सेवन से divide स्टार्ट होता है। Divide का इसमें पहला सम है, <coughs> एक सम लेते हैं हम 78 divide six, two digit by one digit का। Road selection two digit minus one digit और माइनस वन अपनी ओर से, तो आप टू डिजिट माइनस टू कर दीजिए, तो आंसर यानी two digit divide one digit है तो रोड सिलेक्शन जीरो आएगी। तो जीरो रोड पे सेट करेंगे 78, 78 सेट किया हमने जीरो रोड पे 78। अब यहाँ पे देखिए आप सिक्स से divide है, यानी हम सिक्स से divide करेंगे, सेवन यहाँ पे है, बिग डिजिट है, divide होगा तो सिक्स की टेबल में सेवन नहीं आता है, बट सेवन से पहले सिक्स आता है और वो आता है वन टाइम में, तो वन सिंगल डिजिट को divide कर रहे हैं, आंसर इमीडिएट रोड से नेक्स्ट रोड पे सेट होगा, तो वन टाइम में माइनस जीरो सिक्स, यानी हमें देखना है टेबल में कि कितने टाइम में कितना माइनस हो रहा है। अब हमारे पास एटीन है, वन divide नहीं होगा, सिक्स की टेबल में वन देखेंगे नहीं आता है क्योंकि स्मॉल डिजिट है, तो हम एटीन को divide करेंगे। सिक्स की टेबल में एटीन आता है थ्री टाइम में, तो हम सेट करेंगे थ्री टाइम में माइनस एटीन। जब डबल डिजिट को divide करते हैं तो आंसर इमीडिएट रोड पे सेट करते हैं, तो थ्री टाइम में माइनस एटीन, आंसर आया थर्टीन। अब हम देखते हैं Three digit divide one digit, ये सम कैसे होते हैं। सिंपल है, सबसे पहले रोड सिलेक्शन करेंगे तो three digit minus one digit, तो थ्री माइनस वन टू, और माइनस वन अपनी ओर से वन, यानी Three digit divide one digit है तो रोड सिलेक्शन वन आएगी। आप इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं, यहाँ Three Digit नंबर है और यहाँ पे वन डिजिट नंबर है। ये वन माइनस करते हैं, एक वन अपनी ओर से भी माइनस करते हैं, वो आप इसमें ऐड कर दीजिए वन में, इस वन में ऐड कर दीजिए, तो Three Digit में से माइनस टू कीजिए आप, एक, एक वन डिजिट ये है और एक वन अपनी ओर से, तो three minus one equal one, तो रोड सिलेक्शन इसकी आई वन। ये सेंटर पॉइंट है, सेंटर पॉइंट वाली वन रोड होती है, तो इस पे सेट करेंगे 124 और टू से divide करेंगे। टू की टेबल में देखेंगे वन आता है क्या, नहीं आता है, तो हम ट्वेल्व को divide करेंगे। टू की टेबल में ट्वेल्व आता है, यस आता है, डबल डिजिट है, तो इमीडिएट रोड पे आंसर सेट होगा। सिक्स टाइम में माइनस ट्वेल्व, टू की टेबल में सिक्स टाइम में माइनस ट्वेल्व हो रहा है। अब हमारे पास में है फोर, यानी यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे फोर, जीरो फोर, तो जीरो फोर यानी फोर आता है टू की टेबल में, यस आता है टू टाइम में, टू टू जा फोर, तो सिंगल डिजिट है ये फोर, तो इमीडिएट रोड से नेक्स्ट रोड पे आंसर सेट होगा। टू टाइम में माइनस जीरो फोर, क्योंकि सिंगल डिजिट abacus में नहीं होता, तो टू टाइम में माइनस जीरो फोर, आंसर आया सिक्सटी टू, राइट है सिक्सटी टू। एक सम लेते हैं हम, सिक्स हंड्रेड फोर्टी divide एट, तो six hundred forty three digit minus one digit two और माइनस वन अपनी ओर से वन, तो रोड सिलेक्शन आया वन। एक सेकेंड स्टाइल जो है, सेकेंड जो टाइप है इसका रोड सिलेक्शन का, वो देखिए three digit minus one digit है ना, माइनस वन अपनी ओर से करते हैं, तो यहाँ वन डिजिट है तो माइनस टू कर दीजिए आप, एक अपनी ओर से मिलाते हैं ना, वो इस वन डिजिट में ऐड कर दीजिए, तो थ्री माइनस टू यानी यहाँ वन डिजिट है तो आप टू माइनस कीजिए, थ्री माइनस टू वन, तो रोड सिलेक्शन वन, ओके। तो फर्स्ट जो है रोड सिलेक्शन वन आया, तो हम सेट करेंगे वंस रोड पे, centre point ones road, ones road पे सेट करेंगे six hundred forty. Six hundred forty set करने के बाद हम देखेंगे ये जो सिक्स है इसको divide करना है एट से, तो एट की टेबल में सिक्स आता है क्या? नहीं, क्योंकि स्मॉल डिजिट है, बिग डिजिट divide हो सकता है, स्मॉल डिजिट divide नहीं होता। तो सिक्स जब divide नहीं हो रहा है तो सिक्सटी फोर को divide करेंगे। तो एट की टेबल में देखेंगे कि सिक्स, एट की टेबल में देखेंगे सिक्सटी फोर कितने टाइम में आता है, तो एट टाइम में सिक्सटी फोर आता है, एट एट जा सिक्सटी फोर होता है ना, तो एट टाइम में डबल डिजिट है, सिक्सटी फोर डबल डिजिट है, तो आंसर इमीडिएट रोड पे सेट होगा। एट टाइम में minus sixty four, speak and set together, eight time में माइनस सिक्सटी फोर है ना, तो आंसर आया एट्टी, एट जीरो एटी, और राइट है। इस तरह से आप जो भी सम है, आप कुछ आंसर हम छुपा देते हैं और ये सम करते हैं। Two hundred seventy three, देखिए 3 डिजिट और ये 1 डिजिट है, एक 1 माइनस अपनी ओर से करते हैं तो 3 माइनस 1 नहीं हम 2 कर लेते हैं, एक 1 अपनी ओर से करते हैं वो इसी में ऐड कर देते हैं, 3 माइनस 2, तो रोड सिलेक्शन 1 आएगी। यानी 2 डिजिट divide 1 डिजिट है तो रोड सिलेक्शन 0 आ रही है, और 3 डिजिट divide 1 डिजिट है तो रोड सिलेक्शन 1 आ रही है। तो 1 रोड पे सेट करेंगे 273, 273। अब हम देखेंगे 7 से divide करना है 2 को, 2 7 3 हमारे पास में है, 2 को divide करेंगे पहले, 7 की टेबल में 2 नहीं आता क्योंकि स्मॉल डिजिट है, तो 27 को divide करेंगे। तो देखेंगे कितने टाइम में, 27, 7 की टेबल में 27 नहीं आता, इससे पहले क्या आता है तो वो आता है 21। तो 3 टाइम में 3 7 3 जा 21, तो 3 टाइम में माइनस 21 हो रहा है। 27 को जब divide करते हैं यानी 7 की टेबल में देखते हैं 27 आता है या नहीं, तो नहीं आता है, बट इससे पहले 3 टाइम में 21 आता है। तो हम सेट करेंगे 3 टाइम में माइनस 21। फिर हमारे पास में है 6, 7 की टेबल में देखेंगे 6 आता है क्या, नहीं आता है, स्मॉल डिजिट है तो 6 divide नहीं हो सकता। हम अब divide करेंगे 2 डिजिट को, 6 सिंगल डिजिट divide नहीं हो रहा तो डबल डिजिट को divide करेंगे 63 को। 63 देखेंगे अब 7 की टेबल में 63 आता है क्या, हाँ आता है 63, 9 टाइम में माइनस 63, 7 9 जा 63 होता है, तो 9 टाइम में माइनस 63, आंसर आ गया 39। तो देखते हैं आंसर इज राइट, 39 है। तो इस तरह से आप 2 बाई 1 और 3 बाई 1 के सम कर सकते हैं। ये पूरा जो 7 पेज है इसमें ये 15 सम है। इसमें आप सबसे पहले रोड सिलेक्शन कीजिए, फिर देखिए कि जो टेबल है उसमें वो कितने टाइम में आ रहा है, यानी सिंपल सा है divide करना कि कितने टाइम में कितना माइनस हो रहा है, है ना, कितने टाइम में कितने माइनस हो रहा है, ये आपको देखना होता है। जितने टाइम पे माइनस हो रहा है पहले सेट करना है और फिर माइनस करना है। जैसे कोई भी टेबल है तो आप यहाँ पे देखिए, आप सिंपल सा समय एक और देखते हैं, 207 divide 3, तो इसमें देखिए 3 माइनस 1 और माइनस 1 अपनी ओर से, तो 3 माइनस 2, तो रोड सिलेक्शन 1 आई, 1 रोड पे सेट करेंगे 203, 207, 207। अब देखिए 3 की टेबल में 2 नहीं आता तो 20 को करेंगे। आप देखेंगे 3 की टेबल में 20 से पहले क्या आता है, यानी 20 तो आता नहीं है इससे पहले, यानी कितना टाइम divide हो रहा है, तो 3 6 टाइम में माइनस एटीन हो जाएगा, है ना। तो 6 टाइम में आप सेट करेंगे यहाँ 6 टाइम में माइनस एटीन, वन एट एटीन। फिर हमारे पास 27 रहेगा, 3 की टेबल में देखेंगे 27 आता है क्या, यस आता है 9 टाइम में, तो आप सेट कर देंगे 9 टाइम में माइनस ट्वेंटी सेवन।
तो आंसर आ गया सिक्सटी नाइन। ओके, तो आ, मैं ये क्लियर करता हूँ, यानी ये समझता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। अभी भी कोई डाउट है तो आप कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, मैं आपकी ऑनलाइन क्लास लूँगा और उसमें हम समझेंगे। ठीक है, तो जितना आपका इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने सम करें, प्रैक्टिस करें और बुक का पेज कंप्लीट करें। अगर कोई भी क्यूरी है तो आप कॉल करें। Okay, thanks.